Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम कॉमन Counselling के बारे में चर्चा करेंगे। क्या होती है कॉमन Counselling, क्या ये इस साल से ही लागू हो जाएगी? अगर ये इस साल से लागू हो जाती है तो Cutoff पर कितना फर्क पड़ेगा, इसका प्रोसीजर क्या रहेगा और इसके लागू होने से स्टूडेंट को Benefits क्या-क्या होंगे, तो इसके बारे में हम विस्तृत में चर्चा करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूँ कि अगर आप Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो इसके लिए हमारी all india quota, state, ayush, veterinary के लिए बुक available है। इसको आप हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर वेबसाइट www.chopraeducation.in से डाउनलोड कर सकते हैं। आप जैसे ही डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे, आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। ये जो all india quota और स्टेट की बुक है, इसमें फैसिलिटी ये है कि इसमें चॉइस लिस्ट दी गई है, इसके अकॉर्डिंग आप 23 के लिए चॉइस फिल कर सकते हैं। इसमें round wise, category wise, college wise cut off दी गई है, सभी स्टेट्स की भी Cutoff दी गई है स्टेट की बुक में, और ऑल इंडिया की बुक में AIIMS, JIPMER सभी के लिए ये Cutoff दिखाई गई है इसमें। इसके बाद में हम बात करें state quota की बुक के लिए, तो इसमें भी सेम फैसिलिटी है, बॉन्ड की डिटेल्स है, इसके बाद में क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है, हर एक स्टेट में क्या Counselling प्रोसीजर है, तो इसके बारे में ये बुक available है। तो मैं सोचता हूं ये बुक आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेंगी, क्योंकि state quota की बुक में ओपन स्टेट जो है उनके बारे में भी जानकारी दी गई है। जिन स्टूडेंट के Marks कम हैं वो ओपन स्टेट में admission ले सकते हैं, क्या उनकी fees रहेगी, क्या Cutoff रहेगी, इसके बारे में जानकारी दी गई है। ऑल इंडिया की बुक में MCC जो Counselling करवाती है, Deemed University, AIIMS, JIPMER, ESIC सभी के बारे में जानकारी available है। तो मैं सोचता हूं ये बुक आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। अब बात करते हैं कॉमन Counselling के बारे में। तो मैं आपको बता दूँ कि क्या ये कॉमन Counselling क्या होती है, पहले तो हम इस विषय पर चर्चा करते हैं। तो कॉमन Counselling का मतलब है कि जो अभी तक Counselling करवाई जाती है वो दो अथॉरिटी द्वारा Counselling करवाई जाती है। सबसे पहले है MCC। MCC Counselling करवाता है 15% all india quota के लिए, AIIMS के लिए, इसके बाद में JIPMER के लिए और ESIC के लिए, डीयू कोटा के लिए और इसमें Deemed University के लिए MCC द्वारा Counselling करवाई जाती है। तो पहली जो Counselling अथॉरिटी है वो MCC है। दूसरी जो Counselling अथॉरिटी है वो स्टेट Counselling अथॉरिटी है, यानी कि हर एक स्टेट अपने अपने स्टेट में, जो उनके स्टेट में government medical college हैं, private medical college हैं, तो government medical college के लिए 85% state quota के लिए Counselling करवाई जाती है और private के लिए 100 परसेंट कोटा के लिए Counselling करवाई जाती है private की कंडीशन में हर एक स्टेट द्वारा। तो इंडिया में ये दो ही Counselling अथॉरिटी है, MBBS, bds, BSc nursing, इनके admission के लिए। अब जो कॉमन Counselling के लिए होगा वो एक ही अथॉरिटी द्वारा Counselling करवाई जाएगी। कहने का मतलब यह है कि उसमें state quota के लिए जो Counselling के लिए स्टेट अथॉरिटी होती है वो नहीं होगी, इसमें एक ही Counselling करवाई जाएगी। जैसे मान लो MCC ही अगर Counselling करवाता है 15% all india quota के लिए और 85% state quota के लिए और private के लिए अगर MCC Counselling करवाते हैं तो ये एक ही Counselling अथॉरिटी होगी। इसी में 15% all india quota के लिए Counselling करवाई जाएगी और 85% state quota के लिए भी इसी एक ही प्लेटफॉर्म पर Counselling करवाई जाएगी। ये Counselling दिल्ली स्टेट की जो पाँच कॉलेज हैं उनके लिए ऑलरेडी करवाई जाती है। इसी प्रकार से दिल्ली स्टेट की जो पाँच कॉलेज हैं उन पाँच कॉलेज के लिए ये Counselling करवाई जाती है। मौलाना आजाद, यूसीएमएस, इसके बाद में लेडी हार्डिंगे और वीएमएमसी और आरएमएल, इन पाँचों कॉलेज की Counselling इसी प्रोसीजर के थ्रू, यानी कि उसमें स्टेट तो दिल्ली है लेकिन MCC करवाती है, उसमें 85 का भी MCC, 85% state quota का भी MCC करवाता है और 15% all india quota का भी MCC करवाता है। तो ऑलरेडी इस प्रकार की ये Counselling चल रही है जिसमें एक ही अथॉरिटी है स्टेट के लिए और ऑल इंडिया के लिए। तो ये अभी आने वाले समय में ये इसी प्रकार से होगी, यानी कि एक ही Counselling अथॉरिटी होगी। स्टूडेंट को जगह-जगह अलग-अलग जगह registration करने की आवश्यकता नहीं है, उनको भटकना नहीं पड़ेगा, एक ही जगह उनको Counselling करवाकर admission दिया जाएगा। अब क्या ये इस साल के इस साल से एप्लीकेबल हो सकती है? तो मैं आपको बता दूँ कि इस साल से इसके लागू होने की कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। कारण, कारण ये है कि इसमें जो Counselling होगी उसमें स्टेट का, सारे स्टेट्स का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सेट करना पड़ेगा। कौन से स्टेट में क्या एलिजिबिलिटी है admission के लिए, क्या उसके डोमिसाइल रूल्स है। किसी स्टेट में इलेवन ट्वेल्थ को डोमिसाइल रूल्स माना जाता है, किसी में जो वहाँ का मूल निवासी है उसको माना जाता है। तो ये सारा का सारा एक बार कंसोलिडेट होगा, ये पूरा का पूरा एक सॉफ्टवेयर बनेगा उस सॉफ्टवेयर के अंदर एलिजिबिलिटी होंगी। फिर जो MCC का Counselling का application form फिल करवाया जाएगा उसमें भी चेंज होगा। उसमें चेंज इस प्रकार से होगा, जैसे दिल्ली स्टेट की जो कंडीशन है वो उसमें फिल की जाती है, पुडुचेरी की कंडीशन फिल की जाती है उसमें, JIPMER की, कराईकल और पुडुचेरी की, क्योंकि पुडुचेरी के लिए भी 85% state quota के लिए Counselling MCC करवाता है, तो उसकी अलग से जो उसकी डोमिसाइल क्राइटेरिया है वो अलग से फॉलो होते हैं। तो हर एक स्टेट के यहाँ पर जो डोमिसाइल क्राइटेरिया है वो यहाँ लागू होंगे और इसके लिए काफी समय लगेगा। समय का मतलब है कि हम ये बिल्कुल भी पॉसिबिलिटी नहीं मान रहे हैं कि ये इस बार से लागू हो सकता है। इस बार से लागू होने की इसकी कोई पॉसिबिलिटी नहीं है क्योंकि इसमें अभी समय लगेगा। अब मैं नेक्स्ट में हम बात करते हैं कि इसका प्रोसीजर क्या रहेगा। तो प्रोसीजर मैंने आपको पहले ही अभी बताया है कि 15% की जो seat है all india quota की उसकी Counselling करवाई जाएगी। इसके बाद 85% state quota की उसकी जो प्रेजेंट जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया स्टेट का वो फॉलो किया जाएगा, डोमिसाइल क्राइटेरिया फॉलो किया जाएगा। इसके साथ साथ ही जो private कॉलेज हैं उनकी Counselling भी MCC द्वारा ही करवाई जाएगी। private कॉलेजेस की जिस प्रकार से Deemed University की करवाई जाती है उसी प्रकार से private कॉलेजेस की Counselling भी एक ही प्लेटफॉर्म पर, यानी कि अगर MCC करती है ये Counselling, MCC करवाती है तो एक ही प्लेटफॉर्म से होगी private कॉलेज की भी Counselling. तो इसमें जो प्रोसीजर है वो यही रहेगा। स्टेट का और MCC का जो प्रोसीजर है उसको मिला करके जिस जिस प्रकार से दिल्ली स्टेट की Counselling करवाई जाती है उसी प्रकार से ये इसका Counselling का प्रोसीजर रहेगा। अब मैं आपको बताऊं कि इसके Benefits क्या-क्या होंगे। तो Benefits के लिए इसमें हम देखें, ये स्टूडेंट के लिए काफी बेनिफिशियल है। कहने का मतलब यह है, ये है कि ये लागू होने से स्टूडेंट को बहुत ज्यादा फायदा होगा। हम तो काफी दिनों से सोच रहे थे इसके बारे में कि एक ही कॉमन Counselling हो ताकि स्टूडेंट को अलग-अलग प्लेटफॉर्म पर भटकने की जरूरत नहीं है, उनको state quota के लिए registration करने की जरूरत नहीं है। अभी मैं आपको बताऊं कि अभी जो ये Counselling हो रही है, दो Counselling स्टेट अथॉरिटी और MCC, उससे स्टूडेंट को काफी ज्यादा प्रॉब्लम आ रही है। प्रॉब्लम क्या आ रही है उसमें, MCC का राउंड चलता है, उसमें देखना होता है उसको उसकी कौन सी seat मिली है। स्टेट का राउंड उसके बाद शुरू हो जाता है, उसमें उसको कौन सी seat मिल रही है। अभी वो पजल हो जाता है, क्या मैं स्टेट का राउंड छोड़ूं या फिर MCC का राउंड छोड़ूं।
तो ये सारी प्रॉब्लमें उसके साथ आ जाती हैं। लेकिन जो कॉमन Counselling होगी उसमें एक ही अथॉरिटी होगी, उसी के अंदर आप state quota की seat भी भरेंगे और उसमें आप all india quota की seat भी फिल करेंगे। तो जिसमें आप एलिजिबल होंगे वो आपको एक ही seat अलॉट होगी। अभी तक पहले क्या होता आया था कि स्टूडेंट्स हैं, उनको जो आ, अच्छी मेरिट के स्टूडेंट हैं उनको ऑल इंडिया में भी seat अलॉट हो जाती थी, वो उस पर भी ज्वाइन करके रख लेते थे, उसके बाद स्टेट से भी ज्वाइन करवा लेते थे। तो जो लोअर कैंडिडेट हैं, जो लो Cutoff के कैंडिडेट हैं, उनके लिए प्रॉब्लम हो जाती थी, लो मार्क्स वाले कैंडिडेट के लिए प्रॉब्लम हो जाती थी, उनको कहीं seat नहीं मिलती थी। लास्ट में जाके कहीं ऐसा होता था कि काफी सारे स्टूडेंट तो ऐसे होते थे कि बीच में ही उनको private में admission लेना हो पड़ सकता था कि हो सकता है बाद में उनको seat मिले या नहीं मिले, तो काफी सारे स्टूडेंट के साथ में ये भी प्रॉब्लम आती थी। अभी किस तरह, कौन से राउंड से हमें सिक्योरिटी लैप्स हो जाएगी हमारी, कौन से राउंड में हमें seat लेनी चाहिए, तो इसके रूल से ये सारी चीजें स्टूडेंट के लिए प्रॉब्लम खड़ी हो जाती है दो Counselling में। तो जो एक ही Counselling होगी उसमें सबसे बड़ा ये फायदा होगा कि हर जगह स्टूडेंट को भटकना नहीं पड़ेगा, सिर्फ एक ही जगह उसको फोकस करना है, इसमें एक ही जगह उसको registration करना है। अभी देखो जिन जिन कैंडिडेट्स को, जैसे जो private में admission लेना पड़ता है जिन स्टूडेंट को पाँच जगह या छह जगह या सात जगह उनको registration करना पड़ता है ओपन स्टेट्स में, वहां की सिक्योरिटी मनी जो लाख लाख रुपए होती है वो फिल करनी होती है, registration fees देनी होती है, तो उनके लिए काफी प्रॉब्लम हो जाती है। किसी के registration निकल जाते हैं, पता ही नहीं लगता है कब कौन से स्टेट के registration ओपन हो गए कब क्लोज हो गए, तो कई काफी सारे admission से वंचित रह जाते हैं। कौन से स्टेट का राउंड कब हुआ कब निकल गया ये पता नहीं लगता है। तो ये सारी परेशानियां स्टूडेंट के लिए इससे दूर हो जाएंगी। एक ही बार registration करना है, कौन से स्टेट, स्टेट का registration निकल गया है, अभी हमें registration करना है या नहीं करना है, कौन से स्टेट। आजकल registration fees भी स्टूडेंट स्टेट्स की काफी ज्यादा हो गई है, हर एक स्टूडेंट वो भी अवेयर नहीं कर पाता है। तो आपको सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि एक ही जगह registration करना होगा। दूसरा फायदा ये होगा कि जब एक ही जगह registration करना है तो registration fees भी आपको एक ही पे करनी होगी कॉमन Counselling के लिए। जब registration fees एक ही पे करनी है तो फिर ज्यादा प्रॉब्लम भी, पैसा भी ज्यादा खर्च नहीं होगा। सिक्योरिटी मनी भी आपको एक ही बार डिपॉजिट करनी है। जैसे अभी कोई स्टूडेंट डीम्ड में admission ले रहा है, दो लाख रुपए उसको डीम्ड के डिपॉजिट करने हैं, उसके बाद में वो कहीं छत्तीसगढ़ में ले रहा है एक लाख उसके डिपॉजिट करो, आ, फिर मान लो वो त्रिपुरा में ले रहा है, केरला में ले रहा है तो एक एक लाख रुपए उनके डिपॉजिट, तो काफी सारी सिक्योरिटी उनकी इस प्रकार से पैसे ब्लॉक हो जाते हैं, तो उनको एक ही सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट करनी होगी, तो इससे काफी ज्यादा फायदा होगा। यही government की कंडीशन में है, government की कंडीशन में भी सिक्योरिटी मनी दस हजार पांच हजार होती है, वो स्टेट के लिए भी डिपॉजिट करनी पड़ती है और MCC के लिए भी डिपॉजिट करनी पड़ती है। तो ये स्टूडेंट इस समस्या से उबर जाएंगे अगर ये कॉमन Counselling स्टार्ट हो जाएगी। इसके बाद में ऑनलाइन Counselling होगी, जब कॉमन Counselling होगी तो ऑनलाइन Counselling होगी, तो ऑनलाइन में ऑफलाइन के लिए जो स्टूडेंट्स को जाना पड़ता है वो नहीं जाना पड़ेगा। जैसे राजस्थान की Counselling छह सात दिन तक चलती है, स्टूडेंट को वहां एंगेज रहना पड़ता है। इसके बाद और सारे काफी सारे स्टेट्स हैं जहां mop up राउंड की Counselling ऑफलाइन होती है, तो ऑफलाइन वहां जाना होता है, काफी सारा पैसे का इन्वेस्टमेंट होता है उसमें, काफी सारे जो प्रॉब्लम्स हैं वहां रुकने की प्रॉब्लम होती है, तो काफी सारी प्रॉब्लम होती है, उससे स्टूडेंट को निजात मिल जाएगी। इसके बाद में डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए स्टूडेंट्स को जाना पड़ता है, जैसे कि Counselling के लिए किसी किसी स्टेट में तो पहले भी जाना पड़ता है, किसी स्टेट में बाद में जाना पड़ता है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए। लेकिन इसमें ऐसा होगा कि seat अलॉट हो जाएगी, जैसे 15% all india quota के थ्रू होता है, कॉलेज डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करेगा। तो इस प्रकार से admission के बाद में, कॉलेज अलॉट होने के बाद में ये डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होंगे, तो ये भी स्टूडेंट इस हरासमेंट से भी बच जाएंगे। अब इसमें एक ही स्टूडेंट एक ही seat होल्ड कर पाएगा। जब एक ही प्लेटफॉर्म पर Counselling होगी तो उसको अगर वो दोनों सीटें भरता है, all india quota के लिए भी seat फिल करता है और स्टेट के लिए भी करता है, लेकिन उसको अलॉट एक ही seat होगी। पहले क्या है कि स्टूडेंट MCC के राउंड में भी seat अलॉट करवा लेते थे, वही स्टूडेंट स्टेट के राउंड में भी करवा लेते थे, तो एक ही seat दो जगह ब्लॉक हो जाती थी। अभी ऐसा नहीं होगा। इससे सिक्योरिटी मनी फॉरफिट के भी चांसेस नहीं है। जैसे कि स्टूडेंट MCC के second राउंड में seat अलॉट करवा लेते हैं, लेकिन उनको स्टेट में अच्छी seat मिल जाती है, तो फिर वो स्टूडेंट MCC का राउंड छोड़ देते हैं, उससे उनकी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो जाती है, तो ये फायदा हो जाएगा उसमें। सबसे बड़ा फायदा ये है कि इसमें कोई seat वैकेंट नहीं रहेगी Counselling के बाद में। अभी MCC के राउंड में भी काफी सीटें वैकेंट रह जाती हैं, लास्ट राउंड के बाद स्टेट में भी सीटें वैकेंट रह जाती हैं, तो ये seat वैकेंट रहने के कोई चांस नहीं रहेंगे। इसके बाद में नेक्स्ट जो प्रॉफिट है, नेक्स्ट फायदा है स्टूडेंट का, वो ये है कि एक ही प्लेटफॉर्म पर फोकस करना होगा। यानी कि अभी ये देखना नहीं है कि स्टेट में अभी कौन सा राउंड चल रहा है, कहाँ किस स्टेट का Result आ गया है, एक ही प्लेटफॉर्म पर आपको फोकस करना है। इसके बाद में जो बाकी कोर्सेज हैं, अदर कोर्सेज हैं, उनमें admission लेने के लिए आपके लिए इजी हो जाएगा। जैसे कि mbbs, सबसे पहले स्टूडेंट की प्रायोरिटी mbbs की होती है, तो अगर mbbs की Counselling ओवर हो जाएगी, बाकी सारे कोर्सेज की Counselling होगी, तो उसके बाद में जो bms में लेना चाहता है, वेटनरी में लेना चाहता है, तो इसमें आपको पहले ही पता लग जाएगा कि इसमें हमारा सिलेक्शन नहीं हो सकता, तो आप दूसरे course में admission इजिली ले सकते हैं। अभी प्रॉब्लम ये आती है कि भी स्टेट्स के आ, किसी स्टेट्स में mop up लेट हो रहा है, किसी में स्ट्रे वैकेंसी हो रहा है, इसी के दौरान ही ये दूसरे कोर्सेज के admission स्टार्ट हो जाते हैं। तो अभी mbbs में लें, काफी सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो bms में पहले ही admission ले लेते हैं और उनके बाद में उनको पता लगता है कि हाँ उनका admission तो mbbs में भी हो रहा था, mbbs की Cutoff डाउन चलेगी, तो इससे भी स्टूडेंट को काफी ज्यादा फायदा होगा, इससे भी स्टूडेंट को काफी फायदा हो जाएगा इसमें। तो ये जानकारी थी इसके बारे में, क्या क्या Benefits हैं, क्या करने से कैसे क्या होगा। अब भी बात करें हम Cutoff पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। हाँ, Cutoff पर रैंक में जरूर इफेक्ट पड़ेगा, थोड़ी सी रैंक के डाउन आएगी, लेकिन Marks में कोई अंतर नहीं पड़ेगा। जैसे कि इस बार 100 सीट्स वैकेंट रह गई थी, मान लो MCC की 100 सीट्स वैकेंट रह गई थी, तो ये 100 सीट्स जो नीडी स्टूडेंट हैं उनको मिलनी थी और उनको मिलनी थी तो 100 के लिए सिर्फ इसमें ऑल इंडिया रैंक में ही फर्क पड़ता है, Marks डाउन नहीं होते हैं। जैसे अभी 595, 596 पे गई तो Marks तो उतना ही रहना था, थोड़ी सी उनकी रैंक डाउन आ जाती। ये Cutoff पर इतना फर्क पड़ेगा। कहने का मतलब ये है कि Cutoff पर ज्यादा इफेक्ट नहीं होगा, इससे कॉमन Counselling से Cutoff पर ज्यादा इफेक्ट नहीं होगा, क्योंकि अभी ऐसा हो रहा है कि स्टेट्स में या फिर ऑल इंडिया में सीटें नहीं मिलने से स्टूडेंट अभी private में काफी admission ले लेते हैं, बाद में पता लगता है कि government में भी हो जाता है उनका। तो इस प्रकार से Cutoff में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर फर्क पड़ेगा तो थोड़ा बहुत ही रैंक पर फर्क पड़ेगा, Marks पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा इसमें। तो ये सारा एनालिसिस करके मैंने ये आपके लिए वीडियो बनाया है, और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर करें, वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करें, क्योंकि इस प्रकार के वीडियोस हम लेके आते रहते हैं, Counselling रिलेटेड वीडियो लेके आते रहते हैं, mbbs के स्टूडेंट्स जो course कर रहे हैं उनके रिलेटेड वीडियो लेके आते रहते हैं, नीट के रिलेटेड वीडियो लेके आते रहते हैं। तो ये चैनल आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगा, आप इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन अवश्य प्रेस करें। मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक मैं Harsahay chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।